हेलो दोस्तों, आप सभी के कैसे हैं? मैं उम्मीद करता हूं कि आप सभी कहीं बहुत ही बढ़िया होंगे, बहुत ही ज़बरदस्त होंगे। दोस्तों आज हम लोग सॉल्व करने वाले हैं झारखंड jssc CGL का सामान्य अध्ययन का प्रैक्टिस सेट नंबर छः को। इससे पहले दोस्तों हम लोग ऑलरेडी पाँच सेट को कवर कर चुके हैं। अगर आप मेरा पिछला वीडियो नहीं देखे हैं तो आप मेरा playlist जाकर देख सकते हैं, सारा वीडियो का हम playlist बना दिए हैं। तो चलिए हम जल्दी से आज का प्रैक्टिस सेट को शुरुआत करते हैं। देखिए आज का जो पहला प्रश्न है दोस्तों वो आपके स्क्रीन पे आ चुका है। प्रश्न है, विदेश में वस्तुएं घरेलू विक्रय दाम से कम दाम पर बेचने को कहते हैं, उसे क्या कहते हैं? मैं प्रश्न को दोबारा पढ़ देता हूं। प्रश्न बोल रहा है दोस्तों कि विदेश में वस्तुएं घरेलू विक्रय दाम से कम दाम पर बेचने को क्या कहते हैं? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों पटना, पटना ऑप्शन नंबर जो है सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट हम लोग चलते हैं अगला प्रश्न पे। अगला है दो नंबर। देखिए दो नंबर प्रश्न है दोस्तों, देश में कौन से तीन वर्षों की अवधि को योजना अवकाश के रूप में माना जाता था? अगर बताना है देश में कौन से तीन वर्षों की अवधि को योजना अवकाश के रूप में माना जाता था, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर तो उन्नीस सौ छियासठ से लेकर उन्नीस सौ उनहत्तर के बीच को, यानी ऑप्शन नंबर जो है बी वाला इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट हम लोग चलते हैं अगला प्रश्न, अगला है तीन नंबर। तीन नंबर प्रश्न दोस्तों, भारत के संविधान के ऊपर सबसे अधिक प्रभाव निम्नलिखित में से किसको माना जाता है? भारत के संविधान के ऊपर सबसे अधिक प्रभाव निम्नलिखित में से किसको माना जाता है? तो यहाँ दोस्तों भारत सरकार अधिनियम 1935 को ऑप्शन नंबर डी वाला इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा। और दोस्तों अगर आपको इस वीडियो का पीडीएफ चाहिए तो आप लोग मेरा टेलीग्राम ग्रुप में जुड़ सकते हैं। ठीक है, टेलीग्राम में हम इस वीडियो को डाल देंगे। ठीक है, टेलीग्राम का लिंक हम इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दिए हैं। ठीक है, वहाँ से आपको जुड़ जाना है। देखिए चार नंबर प्रश्न क्या है? चार नंबर प्रश्न है, भारत के संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से कौन सा अनुच्छेद धार्मिक स्वतंत्रता के अधिकार की गारंटी देता है? तो अनुच्छेद दोस्तों अनुच्छेद 25 से 28, ऑप्शन नंबर जो है सी वाला इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों अगर आप सभी को मेरा वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। ठीक है, आप लोग लाइक करते हैं तो हमें मोटिवेशन मिलता है, हमें पता चलता है कि आप लोग को मेरा वीडियो पसंद आ रहा है। ठीक है, तो अगर आप लोग को पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। ठीक है, देखिए पाँच नंबर प्रश्न क्या है? पाँच नंबर प्रश्न है, भारत के राष्ट्रपति को स्वेच्छा निर्णय अधिकार के अंतर्गत क्या प्राप्त है? आपको बताना है भारत के राष्ट्रपति को स्वेच्छा निर्णय अधिकार के अंतर्गत क्या प्राप्त है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों प्रधानमंत्री की नियुक्ति, ऑप्शन नंबर जो है सी वाला इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा। हम लोग आते हैं अगला प्रश्न पे और अगला है छः नंबर। छः नंबर प्रश्न दोस्तों, भारतीय संविधान के किस संशोधन अधिनियम द्वारा पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा दिया गया? प्रश्न पूछा है दोस्तों, भारतीय संविधान के किस संशोधन अधिनियम द्वारा पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा दिया गया? तो दोस्तों तिहत्तरवें इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी वाला। नेक्स्ट हम लोग चलते हैं अगला प्रश्न पे। हम आप लोग से बिल्कुल ज़्यादा समय नहीं लेंगे, ठीक है। आप लोग से हम मात्र दस मिनट समय लेंगे, दस से बारह मिनट, उससे ज़्यादा समय आप लोग से हम नहीं लेंगे, ठीक है। देखिए सात नंबर प्रश्न क्या है, फियरलेस गवर्नेंस नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो दोस्तों इसका जो लेखक है वह है किरण बेदी। ऑप्शन नंबर जो है बी वाला इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। हम लोग आते हैं अगला प्रश्न पर, अगला है आठ नंबर। आठ नंबर प्रश्न है दोस्तों, रोजर फेडरर का संबंध किस खेल से है? रोजर फेडरर का संबंध किस खेल से है? तो दोस्तों लॉन टेनिस से। Lawn tennis option number C इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है नौ नंबर प्रश्न, और नौ नंबर प्रश्न दोस्तों, भारत में सामुदायिक विकास कार्यक्रम की शुरुआत कब हुई? तो यहाँ दोस्तों इसका शुरुआत दो अक्टूबर उन्नीस सौ बावन में हुआ है। दो अक्टूबर उन्नीस सौ बावन ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है दस नंबर। दस नंबर प्रश्न दोस्तों, झारखंड भारत के किस भाग में स्थित है? झारखंड भारत के किस भाग में स्थित है? तो यहाँ दोस्तों पूर्वी भाग में स्थित है। ऑप्शन नंबर जो है ए वाला इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं हम लोग अगला प्रश्न पे, और अगला है ग्यारह नंबर। ग्यारह नंबर प्रश्न है दोस्तों, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुसलमान अध्यक्ष कौन थे? आपको बताना है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुसलमान अध्यक्ष कौन थे। इस क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों Badruddin Tyabji, option number B वाला इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट हम लोग आते हैं अगला प्रश्न पे, अगला है बारह नंबर। बारह नंबर प्रश्न दोस्तों, सागा दावा परिषद बौद्ध त्योहारों में से एक है। सागा दावा प्रसिद्ध बौद्ध त्योहारों में से एक है। यह निम्नलिखित में से किस राज्य में मनाया जाता है? तो दोस्तों ये मनाया जाता है सिक्किम में। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है तेरह नंबर प्रश्न। तेरह नंबर प्रश्न है, भारत की मुख्य भूमि का अक्षांश डैश के बीच फैला हुआ है। अच्छा, प्रश्न थोड़ा इधर उधर हो गया। प्रश्न बोल रहा है दोस्तों, भारत की मुख्य भूमि का अक्षांश डैश के बीच फैला हुआ है, यानी मुख्य भूमि का अक्षांश किसके बीच फैला हुआ पूछा जा रहा है। तो दोस्तों आठ डिग्री चार सेकेंड उत्तर और सैंतीस डिग्री छः सेकेंड उत्तर। ऑप्शन नंबर जो है ए वाला इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है अगला प्रश्न, और अगला प्रश्न है दोस्तों, झीले झीलों के अध्ययन को कहते हैं, झीलों के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो दोस्तों झीलों के अध्ययन को लिम्नोलॉजी कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए वाला इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है पंद्रह नंबर प्रश्न। पंद्रह नंबर प्रश्न है दोस्तों, निम्न में से किस नदी का स्रोत भारत से बाहर है? निम्नलिखित में से किस नदी का स्रोत भारत से बाहर है? तो दोस्तों ब्रह्मपुत्र का। ऑप्शन नंबर जो है ए वाला इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों आप लोग लास्ट में जरूर कमेंट कीजिएगा कि तीस प्रश्न में से कितना प्रश्न का आंसर आप लोग पहले से जानते थे, ठीक है। हम देखना चाहते हैं कि आप लोग का तैयारी कितना हुआ है, क्योंकि दोस्तों एग्जाम बहुत ही नज़दीक है, ठीक है। इस टाइम में आप लोग डेली प्रैक्टिस सेट लगाइए और अपने आप को चेक कीजिए कि आप कितना पानी में हैं, यानी आप किस जगह पे पहुँचे हुए हैं, ठीक है। तो आप लोग लास्ट में ज़रूर कमेंट कीजिएगा ताकि हमें भी पता चले कि आप लोग का कितना मार्क्स आ रहा है। देखिए सोलह नंबर प्रश्न क्या है, झूम कृषि अभी भी कहाँ प्रचलित है? झूम कृषि अभी भी कहाँ प्रचलित है? तो दोस्तों मिजोरम में, नागालैंड, मणिपुर तीनों जगह प्रचलित है। ऑप्शन नंबर जो है डी वाला इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है दोस्तों सत्रह नंबर प्रश्न। सत्रह नंबर प्रश्न है, विश्व में सबसे बड़े यूरेनियम भंडार में से एक माना जाने वाला तुम्मल, तुम्मलपले निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? तुम्मलपले निम्नलिखित में से कौन सा राज्य में स्थित है आपको बताना है। तो दोस्तों आंध्र प्रदेश में है। ऑप्शन नंबर डी वाला इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं हम लोग अठारह नंबर प्रश्न पे, और अठारह नंबर प्रश्न है दोस्तों, क्योटो प्रोटोकॉल किस वर्ष में प्रभावी हुआ था? क्योटो प्रोटोकॉल किस वर्ष में प्रभावी हुआ था? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों 2005, ऑप्शन नंबर ए वाला इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट अगला प्रश्न, और अगला प्रश्न है तो उन्नीस नंबर, भारत में योजनाबद्ध अर्थव्यवस्था किस पद्धति पर आधारित है? तो दोस्तों ये जो आधारित है ये है पूंजीवादी व्यवस्था। ऑप्शन नंबर जो है ये वाला इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है बीस नंबर। बीस नंबर प्रश्न है दोस्तों, विशेष आर्थिक क्षेत्र की अवधारणा पहले शुरू की गई थी, यानी कहाँ से शुरू किया गया था? तो दोस्तों भारत से शुरू किया गया था, ना भारत में। ऑप्शन नंबर जो है भारत में शुरू किया गया था। ऑप्शन नंबर जो है सी वाला इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है इक्कीस नंबर। इक्कीस नंबर प्रश्न तो श्रीलंका की आधिकारिक राजधानी का नाम क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का आंसर आप लोगों को कमेंट में देना है। एक प्रश्न सभी वीडियो में दोस्तों आप लोग के लिए हम छोड़ेंगे, ठीक है। तो आप लोग को इस प्रश्न का आंसर खुद से देना है, आपको बताना है कि श्रीलंका की आधिकारिक राजधानी का नाम क्या है, ठीक है। यहाँ पर चार ऑप्शन दिया हुआ है, उसमें से कोई एक ऑप्शन सही है जिसको आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। नेक्स्ट लोग आते हैं अगला प्रश्न पे। अगला है बाईस नंबर, भूटान की राष्ट्रीय भाषा कौन सी है? क्या दोस्तों भूटान की जो राष्ट्रीय भाषा है वो है जोग, जोगखा। जोगखा ऑप्शन नंबर जो है ए वाला इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो जोखा, यहाँ पर जो होगा ना जोखा। नेक्स्ट है तेईस नंबर प्रश्न। तेईस नंबर प्रश्न दोस्तों, किस देश ने वर्ष 2022 में अंडर 19 विश्व कप क्रिकेट का खिताब जीता? किस देश? तो दोस्तों भारत। ऑप्शन नंबर जो है बी वाला इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है चौबीस नंबर। चौबीस नंबर प्रश्न है, वर्ष 2021 के लिए भारतीय मॉडल को मिस यूनिवर्स का खिताब दिया गया है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर दोस्तों वो हो जाएगा हरनाज कौर सिंधु। ऑप्शन नंबर जो है जो है बी वाला इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों हरनाज कौर संधू। नेक्स्ट पच्चीस नंबर। पच्चीस नंबर प्रश्न है, हो मुंडारी, निकोबारी, खासी, खड़िया भाषा किस भाषा समूह से संबंधित है? तो दोस्तों ये जो संबंधित है ये आस्ट्रिक समूह से संबंधित है। ऑप्शन नंबर जो है सी राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है छब्बीस नंबर। छब्बीस नंबर प्रश्न है, भारत का पहला शून्य कार्बन उत्सर्जन वाला हवाई अड्डा का निर्माणाधीन है। प्रश्न बोला दोस्तों, भारत का पहला शून्य कार्बन उत्सर्जन वाला हवाई अड्डा कहाँ निर्धारित है, यानी कहाँ निर्माणाधीन है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाए दोस्तों हो जाएगा Noida, option number B. Next अगला प्रश्न, अगला है सत्ताईस नंबर। सत्ताईस नंबर प्रश्न तो बुद्ध का अर्थ है, बुद्ध का अर्थ क्या होता है? क्या दोस्तों बुद्ध का अर्थ ज्ञान की प्राप्ति होता है। ऑप्शन नंबर ए वाला इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है अट्ठाईस नंबर प्रश्न। अट्ठाईस नंबर प्रश्न दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित है? निम्नलिखित में से कौन सुमेलित है? पहला दोस्तों शमसे सिराज अफीम, इसका संबंध दिया हुआ दोस्तों तारिक ए मोहम्मदी। ये पहला वाला ही दोस्तों राइट आंसर होगा क्योंकि ये सुमेलित है, ठीक है, बाकी जो है वो सुमेलित नहीं है, ठीक है।
नेक्स्ट अगला प्रश्न, अगला है उनतीस नंबर, शिवाजी महाराज के शासनकाल में मंत्रिपरिषद को किस नाम से जाना जाता था? तो दोस्तों मंत्रिपरिषद को परि-, परिषद को अष्ट प्रधान के नाम से जाना जाता था। ऑप्शन नंबर जो है डी वाला इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है तीस नंबर, और दोस्तों ये आखिरी प्रश्न है। आखिरी प्रश्न है दोस्तों, निम्न में से कौन सा उपन्यास भारत में स्वतंत्रता सेनानियों के लिए प्रेरणा का स्रोत बन गया है? तो इसका राइट आंसर दोस्तों आनंद मठ, ऑप्शन नंबर जो है सी वाला इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, सी वाला, ठीक है, सी वाला इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा। दोस्तों हम उम्मीद करेंगे कि प्रैक्टिस सेट आप सभी को बहुत ही अच्छा लगा होगा। अगर मेरा द्वारा पढ़ाया गया वीडियो आप लोग को पसंद आता है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, और साथ साथ में दोस्तों अगर आप पहले बार आए होंगे मेरे चैनल में तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। मैंने दोस्तों पूरा वीडियो में कहीं भी सब्सक्राइब करने नहीं बोला, अगर आपको पसंद आया होगा तभी आप लोग सब्सक्राइब कीजिएगा, ठीक है। चलिए हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, जय हिंद।